हम सब इस बात को तो जानते ही हैं, जस्ट बाय एंड होल्ड। चाहे मार्केट ऊपर जाए, नीचे जाए, साइडवेज जाए या फिर सर्कल्स में जाए, आपको नॉइस के बारे में भूल जाना है और डॉलर कॉस्ट एवरेज निकालना है इंडेक्स फंड का और ब्लू चिप कंपनीज का। हालांकि स्ट्रेटजी पीस ऑफ केक है जब बात आती है बुल मार्केट के दौरान, मगर ये थोड़ी मुश्किल हो जाती है बियर मार्केट्स के दौरान। आप शायद होल्ड कर लोगे 20, 30 या 40% के करेक्शन तक, मगर एक पॉइंट पे ज़्यादातर लोग फील करते हैं कि कंटिन्यू करना, इन्वेस्ट करना बिल्कुल होपलेस हो जाता है। और क्योंकि उन्होंने मार्केट को गिरता हुआ देखा है हफ्तों से या फिर महीनों से, क्योंकि बहुत सारा सेलिंग प्रेशर आ जाता है, तो क्लियरली कोई ना कोई तो लॉसेस को कट करके अपॉर्चुनिटी को देख के कम प्राइस में खरीदता जा रहा है। इसे देखते हुए वो खरीदना छोड़ देते हैं या फिर अपनी पोजीशंस को भी बेच देते हैं ताकि होपफुली सस्ते में खरीद सके। मगर किसी रीज़न की वजह से स्टॉक जो है वो आसमान छूने लगता है जैसे ही वो उसे बेचते हैं। इसका परफेक्ट एग्जांपल है जैक के साथ, जो कि आइस्ड कॉफ़ी हार से हैं। 12 मई 2022 को जैक ने अनाउंस किया था कि उन्हें अपने सारे रॉबिनहुड के स्टॉक को बेचना पड़ा क्योंकि मार्जिन कॉल आ गई थी।
Plummeted. So I went in on margin and I bought some Robinhood stock. And then the market started going down and it continued to go down. And, uh, yeah, I got margin called.
Because of Robinhood?
All of your, all
Because of Robinhood.
So you sold Robinhood?
of your Robinhood?
Yeah, Robinhood's gone.
Oh, wait, all, all of it?
Yeah.
Yes! Yes!
The, we, you, we.
अब देखने में तो ग्रैहम सुपर एक्साइटेड लग रहे हैं क्योंकि उनकी सुपरस्टिशन है कि जैक का बेचना मार्केट के लिए अच्छा है, और हालांकि ये सिली बिलीफ लग सकता है, मगर कैसे ही रॉबिनहुड का स्टॉक स्काई रॉकेट कर गया 38.4% से बढ़ा उसी दिन जिस दिन ये वीडियो पोस्ट हुई। अब रॉबिनहुड है अभी भी ओवरऑल डाउन ट्रेंड में ही चल रहा है, तो जितना हमें पता है शायद महीने या सालों भी लग सकता है डाउन साइड को होने में। मगर ये अभी भी काफ़ी एस्टॉनिशिंग हो जाता है कि स्टॉक ने ऐसा मूव बनाया जैसे जैक ने बेचा उससे। हाउएवर ये कोई रैंडम कोइंसिडेंस नहीं है। इनफैक्ट ज़्यादातर रिटेल इन्वेस्टर सेम फिनोमिना को एक्सपीरियंस करते हैं हर मार्केट सेल ऑफ के दौरान। उन्होंने शायद कई महीनों से अच्छे स्टॉक खरीदे होंगे, मगर जैसे ही वो बेचते हैं वो सबसे नीचे वाला पार्ट हो जाता है। तो क्यों Stocks हमेशा आसमान को छूते हैं जैसे ही हम उन्हें बेचते हैं? अब इसे समझने के लिए कि stock market हमेशा आपके अगेंस्ट क्यों चलता है, हमें सबसे पहले समझना होगा stock market को आखिर कंट्रोल कौन करता है। अब चाहे आपको पसंद हो या ना हो, stock market और ज़्यादातर फाइनेंशियल मार्केट्स को बड़े-बड़े institutional investors कंट्रोल करते हैं, जैसे market makers, hedge funds और इन्वेस्टमेंट बैंकर्स। इन लोगों के पास इतना पैसा होता है कि बहुत सारे इमोशंस क्रिएट कर लेते हैं अपने मार्केट के अंदर ही, और इन इमोशंस का इस्तेमाल करते हुए एवरेज इन्वेस्टर के अगेंस्ट खेलते हैं। उनकी स्ट्रेटजी दशकों से नहीं बदली है, मगर सच में कोई ज़रूरत भी नहीं है उन्हें बदलने के लिए उनकी स्ट्रेटजी। यहाँ पे एक बात है, हालांकि लोगों का एसेट या फिर मीडियम तो बदल चुका है कहाँ से वो खरीद रहे हैं, मगर लोगों की Psychology कभी भी चेंज नहीं हुई। अब चाहे जो भी हो, टाइम टू टाइम में कोई भी सिचुएशन हो, सेम साइकिल जो है वो चलती रहती है वापस से। और हर बुल मार्केट जो है वो स्टेल्थ फेज से शुरू होता है, जहाँ पे Smart Money प्रॉमिसिंग इन्वेस्टमेंट को खरीद लेती है।
ये initial phase smart money investors का बिग hedge funds या market maker से शुरू नहीं होता, रैदर ये फेज भरा होता है इनोवेटर्स, एंटरप्रेन्योर्स और मे बी कुछ वेंचर कैपिटल से भी। फॉर एग्जांपल स्टीव जॉब्स ने एप्पल की शुरुआत करी थी नाइनटीन सेवेंटीज़ में, या फिर जेफ बेजोस ने अमेजॉन की शुरुआत करी थी नाइनटीन नाइन्टीज़ में। वो Smart Money इन्वेस्टमेंट ही होती और ज़्यादातर केसेस में जो अंडरलाइंग इन्वेस्टमेंट होती है वो काफ़ी अच्छी परचेज होती है। मगर यहाँ पे प्रॉब्लम ये आ जाती है कि ज़्यादा समय नहीं लगता इन्वेस्टमेंट को कि वो खुद से ही आगे चली जाती है। एक बार जब ये इनोवेटर्स बिजनेस को उठा लेते हैं तो हम institutional investors को आते हुए देखते हैं और यहीं पे लेजेंडरी इन्वेस्टर्स जनरली खरीदते हैं, जैसे वॉरेन बफे या फिर पीटर लिंच। और बहुत सारी कंपनी जो है इसी टाइम पीरियड के दौरान इन्वेस्ट करती है। फॉर एग्जांपल फोर्ड और अमेजॉन ने रिवियन में इसी फेज के दौरान इन्वेस्ट किया था। और सारे एक बार जब institutional investors आ जाते हैं तो वो टीवी पे जाके अपने इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं इन कंपनीज पे, और जब एवरेज रिटेलर को इसी समय पता चलती है पहली बार इस इन्वेस्टमेंट के बारे में, और इस पॉइंट पे अगर वो आगे जाके इंस्टेंटली खरीद लेंगे तो एक्चुअली काफ़ी अच्छा काम होगा। मगर ज़्यादातर retail investor जो अपना दिमाग लगाते हैं इस पॉइंट पे से डिसीजन लेने से पहले, और वो देखेंगे फाइनेंशियल मैट्रिक्स एक कंपनी की और उनकी अर्निंग रिपोर्ट्स को भी। और हालांकि इन्वेस्टमेंट तो उन्हें पसंद आ सकती है, मगर वो उसी समय नहीं खरीदेंगे या फिर FOMO को किकिंग नहीं होने देंगे, क्योंकि जो लेवल हेडेड एनालिसिस अपने दिमाग से लगाते हैं वो भी ये कहता है कि इन्वेस्टमेंट एक प्रीमियम से बिक रहा है अभी, तो उन्हें थोड़ा सा इंतजार करना चाहिए ताकि फ्यूचर में सस्ते में खरीद सकें। और इसी बीच जो ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड retail investors है जिनको इन साइकिल्स के बारे में पता है और वो जानते हैं कि आगे सस्ती अपॉर्चुनिटी कभी नहीं आएगी, तो वो आगे जाके खरीद लेते हैं। इसका सबसे अच्छा एग्जांपल है रियल वर्ल्ड का टेस्ला का स्टॉक ड्यूरिंग मिड ट्वेंटी ट्वेंटीज़। उस समय स्टॉक जो है दो सौ डॉलर पर शेयर पे बिक रहा था, और हालांकि ग्रेट डील तो नहीं लग सकती क्योंकि दो सौ डॉलर पर शेयर जो है वो पहले से ही प्रीमियम था, क्योंकि वो स्टॉक कुछ ही समय पहले साठ डॉलर का बिक रहा था। मगर इन लोगों को ज़्यादा लंबे समय का इंतजार नहीं करना पड़ेगा पैसा कमाने के लिए, क्योंकि पार्टी की तो जस्ट शुरुआत हुई है अभी। जब एक बार सोफिस्टिकेटेड इन्वेस्टर्स खरीद लेते हैं, हम डीजनरेट्स को पार्टी ज्वाइन करता हुआ देखते हैं एंथुजियाज्म फेज के दौरान। इन लोगों को कोई भी आइडिया नहीं होता वो क्या कर रहे हैं, क्योंकि एग्जैक्टली वो लॉजिक या रीज़न पे बेस करके इन्वेस्ट नहीं कर रहे। यूजुअली ये ऐसे लोग होते हैं जो कि एक इंसान को देख लेंगे यूट्यूब या टिकटॉक पे जिसने बहुत सारा पैसा कमाया इन्वेस्टमेंट से, और वो भी पार्टी ज्वाइन करना चाहेंगे। और इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है डोज को खरीदना दस से पचास सेंट्स के बीच में जब था वो तब। इसी बीच एक एवरेज retail investor को ये पता होगा इस तरह के अजीब से मूव सस्टेनेबल नहीं है और just a matter of time है कि ये डिस्ट्रॉयड हो जाएंगे। मगर एट द सेम टाइम उन्हें गैम्बलर्स को बहुत सारे गेन्स लेते हुए भी देखते हैं सोशल मीडिया पे, इससे उन्हें थोड़ा सा फियर ऑफ मिसिंग आउट होता है। और शॉर्टली आफ्टर जैसे हम ग्रीड फेज में मूव करते हैं, हमारे पास एलिफेंट्स आते हैं जैसे कि माइकल बरी और जेरेमी ग्रैंथम, और वो आगे आके इनको मार्केट बबल कहते हैं। ये अंदर से आती आवाज़ें ही एवरेज retail investor को काम करती है और जस्टिफाई करती है कि चॉइस जो है वो बाहर ही रहने की है, मगर उनके ग्रैंड प्रेडिक्शंस की, एपिक कोलैप्स की जो मार्केट है वो कंटिन्यू बढ़ता रहता है अगले कुछ सालों तक। और यहीं पे जो एवरेज इन्वेस्टर्स है वो FOMO को फील करने लगता है। क्या होगा अगर मार्केट कभी भी क्रैश नहीं हुआ तो? क्या पता यही चीज़ नया नॉर्मल हो या फिर क्या पता इस बार चीज़ अलग हो। और कभी भी अगर आप ये सवाल खुद से पूछ रहे हो ना, तो आपको रुक जाना चाहिए वहीं पर और वो चीज़ नहीं करनी चाहिए जो आप करना चाह रहे हो, क्योंकि ये समय कभी भी अलग नहीं होता। मगर इसके बावजूद भी जैसे एक डेल्यूजन फोर्स में आते हैं मार्केट में, जो सारे साइंस हैं वो इस समय को अलग दिखाता है और अनफॉर्चुनेटली ज़्यादातर retail investors FOMO के साथ खरीद लेते हैं इस चीज़ को और पहले तो वो एक महीने या दो महीने तक बढ़ सकता है, मगर जैसे ही वो एक नए जाल में घुसते हैं इसमें ज़्यादा समय नहीं लगता कि Smart Money जो है अपनी पोजीशंस को डंप करके निकल जाते हैं। और क्योंकि इतने सारे retail investors आ जाते हैं तो बड़े इन्वेस्टर्स को वॉल्यूम मिल जाती है जिसकी वजह से अपने मैसिव पोजीशंस को ऑफलोड कर सके बिना मार्केट को हर्ट करे वो। और ये सारे जो नए वॉल्यूम है retail investors के, ये इन्वेस्टमेंट सेल ऑफ हो जाता है काफ़ी अच्छा अमाउंट से, क्योंकि जो बड़े इन्वेस्टर्स हैं वो सेल कर रहे हैं और ये हमें डिनाइल फेज में लेके आता है। और इस पॉइंट पर जो एवरेज investor है वो इतना ज़्यादा डाउन नहीं होता, शायद दस या बीस परसेंट तक होता है। और यहीं पे डर की पहली झलक नज़र आने लगती है। फॉर्चुनेटली कुछ लेट retail investor जिन्होंने डाइल्यूजन फेज के दौरान बाय नहीं किया था वो अभी खरीदते हैं ये सोच के कि उन्हें काफ़ी अच्छा डिस्काउंट मिल रहा है। जो बाइंग प्रेशर है वो इन्वेस्टमेंट को पीछे खींच देता है, जो कि एवरेज retail investor ने जिस समय बाय किया था। और लोगों को ये लगेगा कि फाइनली ये चीज़ नॉर्मल जा रही है, मगर दर्द की तो यहाँ पर शुरुआत हुई होती है। अब क्योंकि मार्केट लोअर हाई में आ जाता है और वॉल्यूम जो है सूखने लगता है, जो मोर सोफिस्टिकेटेड retail investors हैं वो अपनी पोजीशन से एग्जिट करने लग जाते हैं। ये उसके बराबर ही होगा जब मैट केविन ने अपनी सारी पोजीशंस को बेच दिया था इस साल की शुरुआत में। उन्होंने एब्सोल्यूट टॉप पे तो नहीं बेचा, मगर उन्होंने उस समय बेच दिया जब ज़्यादातर उनका दर्द दिखने लगा था। और जैसे ये सारे इन्वेस्टर्स अपनी पोजीशंस को छोड़ने लगते हैं तो कोई भी नया बायर नहीं होता, इसकी वजह से जो इन्वेस्टमेंट है वो वापस से सेल ऑफ होने लग जाती है, जिसकी वजह से मार्केट फियर आ जाता है। और इस पॉइंट पे जो एवरेज investor वो काफ़ी डरा हुआ होता है, क्योंकि उन्हें पहले से डर होता है कि बहुत ज़्यादा डीप हो चुका है कैश आउट करने के लिए, तो वो पहले से ही चालीस से पचास परसेंट डाउन होते हैं। इसकी वजह से उन्हें लगता है कि चीज़ें और ख़राब तो नहीं होंगी। वेल, ऐसा एग्जैक्टली नहीं होता, क्योंकि अगले बार मार्केट कैपिटुलेट जैसे ही होती है उस समय हमें सत्तर से अस्सी परसेंट के क्रैशेस देखने को मिलते हैं, जैसे कि नेटफ्लिक्स और पेपाल में देखे थे। और इस कैपिटलाइजेशन के दौरान ज़्यादातर retail investors हैं वो सेल आउट कर देंगे एक्सट्रीम डर की वजह से या फिर मार्जिन कॉल की वजह से, और वो लोग जो होल्ड ऑन करते हैं वो फेज ऑफ डेस्पेयर में चले जाएंगे। एक परफेक्ट एग्जांपल है इसका रियल वर्ल्ड में, वो है बिटकॉइन। जब वो सेटल डाउन हुआ था तीन हज़ार से चार हज़ार डॉलर के बीच में, जब वो बीस हज़ार डॉलर तक पहुंच गया था, इस फेज़ के दौरान सारी आपकी इन्वेस्टमेंट जो है वो उसमें कोई भी उम्मीद नहीं लगेगी और प्रोबेबली आपका मजाक उड़ाएंगे लोग ऐसे इन्वेस्टमेंट करने के लिए। इन रियलिटी ये खरीदने का बेस्ट टाइम होता है, क्योंकि कोई भी इस चीज़ को करेगा नहीं उस समय, और जो बचे हुए retail investors हैं वो भी गिव इन करके कैश आउट कर लेंगे जितना भी उनके पास बचा होगा। और जैसे ही लास्ट retail investors निकल जाएंगे, नए सेट ऑफ Smart Money वाले लोग आ जाएंगे और वापस से इंटरेस्टेड हो जाएंगे। और इसका मोस्ट रिसेंट एग्जाम्पल एफ टी एक्स के फाउंडर सैम बैंकमैन का, जिन्होंने रॉबिनहुड को खरीदा था बेसिकली बुक वैल्यू पे। तो ये कोई भी कोइंसिडेंस नहीं है कि आप हमेशा टॉप पे खरीदते हो और बॉटम पे जाके बेचते हो। ये हर स्टेप जो है मार्केट साइकिल में Smart Money मैनिपुलेट करती है मार्केट को और आपके इमोशंस को, ताकि एग्जैक्टली आप यही करो। वो उसी समय बाय करते हैं जैसे ही retail investors बाहर चले जाते हैं, और उसी समय बेचते हैं जबकि सारे के सारे retail investors आ जाते हैं मार्केट में, और इस चीज़ को रिपीट करते रहते हैं बार बार।
यहाँ पे एक और चीज़ कंसिडर करने वाली ये है कि अगर आप मार्केट साइकिल से क्रश नहीं हो गए एवरेज investor की तरह, तो ले लाइकली है कि आपको सेम फीलिंग आएगी कि स्टॉक है जो आसमान छूते हैं जैसे ही आप लोग बेच देते हो, वो है ह्यूमन Psychology की वजह से। हमारे दिमाग इस तरह से वायर्ड है कि हमें ऐसी चीज़ें याद रह जाती हैं जहाँ पे हमने कोई गड़बड़ करी थी किसी भी चीज़ में, वहीं पर हम उन सारी चीज़ों को भूल जाते हैं जहाँ पे हमने कोई अच्छी काम करे थे। अब इसका पर्सनल एग्जांपल है, मेरे साथ भी हुआ था गेम स्टॉप रन के दौरान अर्ली 2021 में। मुझे पता था गेम स्टॉप की सिचुएशन के बारे में सबसे पहले, और जो स्टॉक उस समय साठ डॉलर का था तो मैंने आठ सौ चालीस डॉलर एक डीजनरेट कॉल में लगा दिए और एक्चुअली काफ़ी अच्छे से काम किया उसने। उसी हफ्ते मैंने उसे थोड़ा और बढ़ा दिया और थोड़े और ज़्यादा डीजनरेट कॉल्स ले ली साढ़े छः हज़ार डॉलर्स में, और कुछ ही घंटों के अंदर पोजीशन आसमान छू गई और चौदह हज़ार सात सौ पचास डॉलर्स तक पहुँच गई। उस समय मैं थोड़ी सी सोच में था कि पोजीशन को मैं रात भर रखूँ या फिर प्रॉफिट्स को लॉक कर लूँ, तो मैंने सेफ खेल के प्रॉफिट्स को लॉक कर लिया। मगर उसके कुछ ही घंटों बाद जैसे ही मैंने बेचा, एलॉन मस्क ने गेम स्टॉप को ट्वीट किया और स्टॉक जो है वो नियरली पाँच सौ डॉलर तक आसमान छू चुका था। तो अगर मैं डिसाइड करता कि डीजनरेट कॉल्स को रात भर रखता मैं, तो शायद मैं अगली सुबह तक एक लाख डॉलर बना लेता, क्योंकि शायद मैं पहली चीज़ अगली मॉर्निंग में उसे बेच देता। जब मैं उसे वापस देखता हूँ तो मुझे एक आयरॉनिक पोजिशन में रख देता है वो, बजाय इसके कि मैं ग्रेटफुल हूँ कि मैंने साढ़े आठ हज़ार डॉलर बनाए जो कि काफ़ी बड़ी अमाउंट है, या फिर मैं थैंकफुल हूँ कि मैंने टॉप पे नहीं ख़रीदा, मैं यहाँ पे दुखी हो रहा हूँ कि मैंने अस्सी हज़ार डॉलर नहीं बनाए। वहीं पे दूसरी तरफ क्या होता अगर गेम स्टॉप का स्टॉक क्रैश हो जाता, तो जैसे ही मैंने बेचा मैं शायद इसको काफ़ी अच्छी ट्रेड मानता और इसके बारे में भूल जाता। मगर क्योंकि मैंने ऐसे मॉन्यूमेंटल इवेंट से पहले उसे बेच दिया तो ये ट्रेड जो है ऐसी चीज़ बन गई जो कि मैं कभी नहीं भूलूंगा। और मैं शर्त लगा सकता हूँ ये सेम सेंटिमेंट जो है ज़्यादातर इन्वेस्टर्स के साथ होता है। हम ये तो भूल जाते हैं कितने हज़ारों बार हम बच चुके हैं अच्छी चीज़ करके, और इसके अलावा हम लोग याद रखते हैं कि कितनी बार हमने मिस आउट कर दिया। और साइकोलॉजिकली ये बस कुछ ही बार ही होता है जो कि हमारी ग्रेट कॉज जो है उसको पीछे छोड़ देता है, और इसलिए हमें ऐसा लगता है कि Stocks हमेशा ऊपर जाते हैं जैसे हम उन्हें बेच देते हैं, मगर सच्चाई तो ये है कि ऐसा नहीं होता। At the end of the day market cycles और ह्यूमन Psychology एक्सट्रीमली डिफिकल्ट है नेविगेट करने के लिए। अगर आपको ये सारी चीज़ें पता भी होंगी तो बेसिकली कॉइन फ्लिप की देरी है जब तक आप एक सही डिसीजन लोगे, जब सही टाइम आएगा। और हालांकि कुछ इन्वेस्टर्स को मैनेज कर चुके हैं ये ओवरकम करना इन चैलेंजेस को, मगर जो आम investor है वो कभी भी ओवरकम नहीं कर पाएगा इन mind games का। इसी वजह से डॉलर कॉस्ट एवरेजिंग जो बेस्ट स्ट्रेटेजी है हम सबके लिए। और इवन दो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा नॉइस होती है हर मार्केट साइकिल पे, एक चीज़ जो है वो सेम रहती है, वो ये है कि मीन कॉन्स्टेंटली बढ़ता रहता है। और जब तक आप लोग पैसा डाल रहे हो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग इन्वेस्टमेंट में, इसका मतलब ये है कि वो ऊपर ही जाती रहेंगी long term में। ऑल्सो डॉलर कॉस्ट एवरेज करने से सेम अमाउंट ऑफ मनी को रेगुलर बेसिस पे आप नेचुरली ज़्यादा शेयर्स खरीदो जब मार्केट डाउन है और कम शेयर्स खरीदो जब मार्केट अप है। और इसमें आपको कोई भी एफर्ट नहीं लगाना पड़ेगा बॉटम या टॉप को टाइम करने से। तो अगली बार जब भी आपको ऐसा लगे कि स्टॉक जैसे ही आप बेचते हो उसी समय ऊपर चले जाते हैं, तो उस समय ये स्ट्रॉन्ग सिग्नल होगा कि आप लोग टाइमिंग करना चाहिए मार्केट को कम और डॉलर कॉस्ट एवरेजिंग को ज़्यादा करना चाहिए। मगर ये चीज़ सिर्फ मैं सोचता हूँ। क्या आप लोगों ने कभी बॉटम में बेचा है, टॉप में खरीदा है? कमेंट करके ज़रूर बताना। साथ साथ वीडियो को लाइक कीजिएगा अगर आप डॉलर कॉस्ट एवरेजिंग के फ़ैन हो तो, और ऑफकोर्स हमारे इंटरनेशनल चैनल्स को चेकआउट कीजिएगा हमारी वीडियो बाकी लैंग्वेजेस में देखने के लिए, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बाकी क्वेश्चंस लॉजिकली आंसर देखने के लिए। मैं था चिरंजीव, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।